काशी राम आवास योजना कॉलोनी में शिवकुटी थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक दुखद घटना ने पूरे क्षेत्र में हड़कंप मचा दिया। पति पत्नी ने एक साथ अपने कमरे में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। जब सुबह का समय हुआ और दोनों का दरवाजा नहीं खुला तो परिवार के सदस्यों ने दरवाजा खटखटाया, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। दरवाजा अंदर से बंद नहीं था और जब उन्होंने दरवाजा खोला तो दोनों लटके हुए पाए गए। घटना की सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। अभी तक पुलिस को कोई सुसाइड नोट नहीं मिला है, लेकिन उन्होंने हर संभावित पहलू की जांच शुरू कर दी है। पुलिस के अनुसार इस जोड़े की शादी एक वर्ष पहले हुई थी। रिश्ते में तनाव और विवाद के कारण यह आत्महत्या की वारदात हुई है, ऐसा प्रथम दृष्टया मानते हुए एसएचओ ने जानकारी दी। लक्ष्मी और भगवानदास के बीच के मुद्दों की जांच के लिए पुलिस हर बिंदु पर साक्षात्कार कर रही है। लक्ष्मी की उम्र 20 वर्ष बताई जा रही है और यह दुखद घटना पूरे परिवार पर भारी चोट लगा गई है। घटना के बाद से घर में मातम छा गया है और डॉग स्क्वायड और फॉरेंसिक टीम घटना स्थल पर पहुंचकर मामले की गहराई से जांच करने में जुट गई है। इस घटना ने क्षेत्र के निवासियों को हतप्रभ कर दिया है, क्योंकि कुछ ही दिन पहले लक्ष्मी अपने मायके से अपने पति के साथ लौटी थी। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या सामाजिक दबाव या निजी विवादों ने इस दुखद स्थिति को जन्म दिया। पुलिस जांच कर रही है और आवश्यक कदम उठाने का आश्वासन दे रही है ताकि इस तरह की घटनाएं भविष्य में न हो सकें। इस त्रासदी के बाद पूरे इलाके में शोक की लहर दौड़ गई है।